Hi everyone, welcoming you to the part 2 of chapter number 4, A Truly Beautiful Mind. This chapter is from class 9th English Literature Beehive book और इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है हमने ऑलरेडी आपके लिए अपलोड कर रखा है। फर्स्ट पार्ट में हमने बात किया अल्बर्ट आइंस्टीन के अर्ली लाइफ के बारे में, वो कब पैदा हुए, उनकी पढ़ाई कहाँ पर हुई, उनका लव लाइफ कैसा रहा, ये सारी चीजें up to paragraph number 7 हमने Part-1 में कवर कर लिया है। अगर आपने अभी तक Part-1 नहीं देखा है तो ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर लिंक आ रही होगी पूरे इंग्लिश की प्लेलिस्ट की, आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हो या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जा सकते हो, वहां पर भी आपको उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी, ओपन करके जरूर देखो। So we have to start from paragraph number 8। ये बात कब की है? ये बात है अल्बर्ट आइंस्टीन जब 21 साल के हो चुके थे। ये कौन सा साल था? 1900 इज दैट ईयर जब अल्बर्ट आइंस्टीन लगभग 21 साल के हो चुके थे। तब हुआ क्या? Albert Einstein was a university graduate. भाई 21 साल तक अल्बर्ट आइंस्टीन ने अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी कर ली थी। यूनिवर्सिटी ऑफ ज्यूरिख जो कि स्विट्जरलैंड में था, वहां से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लिया था, लेकिन अभी भी इनको नौकरी नहीं मिली थी। He worked as a teaching assistant. नौकरी ना मिलने की वजह से ये बहुत सारा अलग-अलग काम करना शुरू कर देते हैं। ये अलग-अलग कॉलेजेस में असिस्टेंट टीचर के तौर पर काम करते हैं। असिस्टेंट टीचर कौन होता है? जो मेन टीचर, जो हेड टीचर होता है, उसका हेल्प करने के लिए जो टीचर नियुक्त किया जाता है, जो टीचर लगाया जाता है, उसको हम असिस्टेंट टीचर कहते हैं। ठीक है, तो भाई, अ, इन्होंने बहुत सारे अलग-अलग कॉलेजेस में असिस्टेंट टीचर का काम किया। ठीक है, प्राइवेट लेसन्स भी दिया, मतलब घर-घर जाकर इन्होंने ट्यूशन भी पढ़ाया। और आखिरकार 2 साल बाद, मतलब 1900 में इन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया था, 1902 में इन्हें एक जॉब मिलती है, टेक्निकल एक्सपर्ट की जॉब। कहां पर? Patent office in Bern. Bern कहां है? बर्न है हमारा स्विट्जरलैंड में। कहां है बर्न हमारा? स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड की कैपिटल है बर्न। ठीक है, Bern is the capital of Switzerland. Patent office किसे कहते हैं? पेटेंट वो चीज होता है, a document which gives the right of an invention to an inventor. मतलब फॉर एग्जाम्पल कोई भी इन्वेंटर कुछ इन्वेंट करता है तो भाई ये राइट पेटेंट ऑफिस से दिया जाता है कि भाई ये जो इन्वेंशन इस बंदे ने कर दिया है, अब इसका नाम कोई और नहीं लेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि सेम इन्वेंशन कोई और करके वो क्रेडिट ले ले, भाई इसको कॉपीराइट दिया जाता है। जैसे आज हम गानों के कॉपीराइट लेते हैं ना, ताकि हमारा गाना कोई और यूज ना कर सके, बिल्कुल ऐसे ही सभी इन्वेंटर को इन्वेंशन करने का जो डॉक्यूमेंट दिया जाता था उसको पेटेंट ऑफिस में दिया जाता था और वहीं पर ये काम करते थे as a technical expert. Technical expert क्या काम करता है? टेक्निकल एक्सपर्ट काम करता है ये कि वो देखता है कि भाई जो इन्वेंटर है उसने क्या इन्वेंट किया है, और उस हिसाब से अल्बर्ट आइंस्टीन क्या करते थे, उसे राइट देते थे कि हाँ अब इसने जो इन्वेंशन कर दिया है, अब इस इन्वेंशन का क्रेडिट कोई और नहीं ले सकता, अब उसके नाम पर ये इन्वेंशन हमेशा के लिए फिक्स कर दिया गया है, ठीक है। While he was supposed to be accessing other people's invention, अब अल्बर्ट आइंस्टीन जब टेक्निकल एक्सपर्ट के तौर पर काम कर रहे थे बर्न में, तो लोग तो समझते थे कि अल्बर्ट आइंस्टीन दूसरों की इन्वेंशंस की जांच पड़ताल करते हैं, दूसरों की इन्वेंशंस को चेक करते हैं, लेकिन Einstein was actually developing his own ideas in secret. मतलब वो टेक्निकल एक्सपर्ट का काम तो कर ही रहे थे, साथ-साथ में अल्बर्ट आइंस्टीन अपनी खुद के भी आइडियाज, खुद की भी डिस्कवरी, खुद के भी इन्वेंशन साइड बाय साइड कर रहे थे। वो क्या इन्वेंट कर रहे थे? He was actually developing his own ideas in secret. He is said to have jokingly called his desk drawer at the work the Bureau of Theoretical Physics. कभी-कभी जब आइंस्टीन अपना काम करते थे ना, तो उनका जो, अ, ये डेस्क ड्रॉअर था, डेस्क ड्रॉअर का मतलब क्या होता है? जो टेबल होता है जिस पर बैठकर कोई इंसान कोई काम करता है, ठीक है। तो अल्बर्ट आइंस्टीन जिस टेबल पर बैठकर काम करते थे ना, कभी-कभी वो उस टेबल को एक नाम से बुलाया करते थे, ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स। समझ सकते हो, इतना डिफिकल्ट नाम एक टेबल को दिया गया है, ये काम अल्बर्ट आइंस्टीन ही कर सकते हैं। चलो पैराग्राफ नंबर 9 की बात करते हैं कि one of the famous papers of 1905 was Einstein's special theory of relativity according to which time and distance are not absolute. कहा गया है कि भाई ये बात है साल 1905 की, एक तब का, तब के समय का एक बहुत ही फेमस न्यूज़पेपर था और उस न्यूज़पेपर में आइंस्टीन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आखिरकार पब्लिश कर दी गई। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में आइंस्टीन ने क्या बताया था? इन्होंने कहा कि भाई जो डिस्टेंस होता है और डिस्टेंस के अलावा जो समय होता है वो हम कभी भी एब्सोल्यूट मेजर नहीं कर सकते। एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है? Measured in itself, not in relation to anything else. मतलब ये जो टाइम होता है, जो डिस्टेंस होता है, ये कभी भी सटीक नहीं हो सकता। ये था थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब एक एग्जांपल से समझो, two perfectly accurate clocks will not continue to show the same time if they come together again after a journey if one of them has been moving very fast relative to the other. भाई कह रहा है कि अगर तुम दो घड़ियों को, दो क्लॉक्स को सेम एक्यूरेट समय पर स्टार्ट करते हो तो कुछ समय बाद तुम देखोगे कि उस घड़ी में, पहले वाली घड़ी में और दूसरे वाले घड़ी के टाइम में अंतर आ गया है। क्यों? क्योंकि भाई कोई, कोई एक क्लॉक उसमें से बहुत ज्यादा तेज चल रही होगी और कोई क्लॉक उसमें से बहुत ज्यादा स्लो चल रही होगी। मतलब इनके कहने का मतलब ये था कि भाई अगर तुम दो एक्यूरेट घड़ियों को, क्लॉक को, ठीक है, दो क्लॉक को मान लो तुमने दोनों क्लॉक में अपना टाइम सेट कर दिया, 12 बज रहा है, दोनों को तुमने साथ में स्टार्ट कर दिया, 24 घंटे बाद तुम देखोगे तो भाई एक घड़ी में टाइम अलग होगा, दूसरे घड़ी में टाइम अलग होगा। इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें यह पता चलता है कि भाई डिस्टेंस और टाइम कभी भी एब्सोल्यूट नहीं हो सकते, कभी भी एग्जैक्ट नहीं हो सकते, ठीक है। अब इसी बात से दुनिया का सबसे फेमस फॉर्मूला आया जिसको अल्बर्ट आइंस्टीन ने लेकर आया। ये फॉर्मूला था E equal to M C square का। E equal to M C square क्या है? Relationship between mass and energy. E क्या है? E is the energy, ठीक है, और m equal to was, m equal to mass, और ये जो c है ये स्पीड ऑफ लाइट को कंसीडर करता है। C is what? Speed of light. Is it okay? Is it okay? समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया, ठीक है। चलो <coughs> आगे बात करते हैं पैराग्राफ नंबर 10 की। While Einstein was solving the most difficult problem in physics, his private life was unraveling. भाई आइंस्टीन एक तरफ फिजिक्स में एक से बढ़कर एक इन्वेंशंस किए जा रहे थे, ठीक है, वो बहुत सारे डिफिकल्ट फॉर्मूलाज, बहुत सारे डिफिकल्ट इक्वेशंस को सॉल्व कर रहे थे, वहीं पर उनकी जो प्राइवेट लाइफ थी वो काफी अस्त व्यस्त चल रही थी। मतलब धीरे धीरे वो प्राइवेट लाइफ इनकी खराब हो रही थी। क्यों? क्योंकि भाई अल्बर्ट का मानना था, अल्बर्ट चाहते थे कि उनकी शादी मिलेवा मैरिक से करा दी जाए, ठीक है। अ, अल्बर्ट चाहते थे कि जब वो दोनों पढ़ाई अपनी पूरी कर लें तो अल्बर्ट चाहते थे कि भाई मैं अपनी शादी मिलेवा मैरिक से कर लूं। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी? But his mother was against it. Albert Einstein की मां ऐसा नहीं चाहती थी। क्यों? क्योंकि she thought Mileva, who was 3 years older than her son, was too old from him. क्योंकि भाई अल्बर्ट की माँ का ऐसा मानना था कि जो मिलेवा मैरिक है ना, वो अल्बर्ट आइंस्टीन से 3 साल बड़ी है, इसलिए अल्बर्ट के लिए फिट नहीं बैठती हैं, ठीक है। इसके अलावा मिलेवा इतनी ज्यादा इंटेलिजेंट थी ना, इससे भी उन्हें काफी ज्यादा प्रॉब्लम थी। मतलब अल्बर्ट के माँ को मिलेवा के इंटेलिजेंस से प्रॉब्लम थी। मिलेवा काफी जीनियस थी अल्बर्ट आइंस्टीन की तरह, इसी वजह से मिलेवा मैरिक की शादी अल्बर्ट आइंस्टीन से नहीं करवाना चाहती थी उसकी माँ, ठीक है। उनकी माँ कहती थी कि she is a book like you. Albert Einstein जब कहता था कि मुझे मिलेवा मैरिक से शादी करनी है, तो उनकी माँ कहती थी कि नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि भाई जैसे तुम किताब हो, बिल्कुल वैसे ही मिलेवा मैरिक भी किताब है, दोनों एक दूसरे के लिए पागल हो, ठीक है। तुम भी किताब में डूबे रहते हो, वो भी किताब में डूबी रहती है, तुम लोगों की जो लव लाइफ है, जो मैरिड लाइफ है, वो अच्छी नहीं चल पाएगी, ठीक है। इस वजह से इनकी जो माँ है वो मिलेवा मैरिक से शादी नहीं कराना चाहती थी। Einstein put the wedding off, और आखिरकार अल्बर्ट आइंस्टीन ने यह फैसला लिया कि भाई शादी नहीं होगी।
हाय, वैसे तो आज सभी स्टूडेंट्स का एक ड्रीम होता है कि हम आईआईटी और एनआईटी जैसे कॉलेजेस से अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई करें, एम्स जैसे कॉलेजेस से अपनी मेडिकल की पढ़ाई करें, बट आपको पता है इन कॉलेजेस के लिए आपका रैंक भी बहुत अच्छा होना चाहिए, इससे आपकी प्रिपरेशन भी नेक्स्ट लेवल होनी चाहिए। अब अपनी नेक्स्ट लेवल प्रिपरेशन करने के लिए आप अनअकैडमी के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन के साथ जा सकते हो। अगर आप अभी class 9th में हो तो नाइन टेंथ का कॉम्बो आप ले सकते हो 2 साल के लिए।
आप अगर दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो ना तो आपको अनअकैडमी प्लस टू ईयर्स अपनी तरफ से देता है, जिसमें आप नाइन टेंथ IIT JEE की प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसे ही अगर आप क्लास टेंथ में हो तो you should go for Unacademy class tenth and eleventh subscription. इसके साथ अगर आपका कोई ड्रॉप ईयर है तो वो उसको भी कवर कर लेते हैं इसमें, मतलब आपको दो साल के सब्सक्रिप्शन में पूरे चार साल मिलने वाले हैं।
अनअकैडमी का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेने के अपने अलग फायदे हैं, इसके अलग बेनिफिट्स हैं। अगर आप कभी भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो, जैसे आप क्लास नाइन टेंथ का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो या टेंथ इलेवेंथ का या ड्रॉप ईयर का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो ना, तो आपको प्लस क्लासेस में लाइव क्लासेस तो मिलती हैं, साथ साथ टेस्ट एंड क्विजेस कंडक्ट कराए जाते हैं, पूरा एक प्रॉपर सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको एक स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई करवाई जाती है और आपको अलग-अलग कोर्सेज के एक्सेस भी मिल जाते हैं।
You should check the link given in the description box, वहाँ से आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो। मेरा कोड है PREM। अगर आप किसी भी तरीके की परचेसिंग अनअकैडमी के लर्निंग ऐप से कर रहे हो तो आपको ये कोड यूज़ करना चाहिए, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। सो गो फॉर इट।
लेकिन, लेकिन the pair finally married in January 1903। लेकिन बहुत डिस्कशन के बाद, बहुत कुछ लड़ाई झगड़े अपनी मम्मी से अपने पापा से, बहुत कुछ करने के बाद आखिरकार मिलेवा मैरिक और अल्बर्ट आइंस्टीन की शादी हो जाती है 1903 यानी 1903 में, एंड हिज टू सन्स। और अल्बर्ट आइंस्टीन और मिलेवा मैरिक के दो बच्चे होते हैं, लेकिन but a few years later the marriage faltered. कुछ सालों बाद ये जो मिलेवा मैरिक और अल्बर्ट आइंस्टीन की शादी थी वो टूट जाती है। Mileva meanwhile was losing her intellectual ambition and becoming an unhappy housewife. अब मिलेवा की दिक्कत क्या थी, मिलेवा को लग रहा था कि भाई धीरे-धीरे वो अपना जो एम्बिशन है, उनका जो गोल है, उनका जो लक्ष्य है जिंदगी में, धीरे-धीरे वो खो रही हैं और एक हाउसवाइफ केवल बनकर रह जा रही हैं। इसलिए मिलेवा और अल्बर्ट की लड़ाई हुई और इनकी शादी टूट गई। After years of constant fighting the couple finally divorced in 1919। Einstein married his cousin Elsa the same year. भाई बहुत सालों की लड़ाई के बाद 1903 में इनकी शादी हुई थी और उसके बाद दो बच्चे हुए इनके। फिर उसके बाद मिलेवा मैरिक इस शादी से खुश नहीं थी, क्योंकि भाई मिलेवा मैरिक अपना जो लक्ष्य था जिंदगी में वो भी कुछ बड़ा करना चाहती थी, वो नहीं कर पा रही थी, वो केवल एक हाउसवाइफ बनकर रह गई थी। इस वजह से काफी लड़ाई हुई उनके बीच में और आखिरकार 1919 में, मतलब लगभग 16 साल बाद, लगभग 16 साल बाद आइंस्टीन और मिलेवा मैरिक के शादी के 16 साल बाद उनका डाइवोर्स हो जाता है। और उसके बाद सेम ईयर, उसी साल अल्बर्ट आइंस्टीन ने अपने कजिन, कजिन सिस्टर एल्सा से शादी कर ली। ठीक है, एल्सा इनकी दूसरी पत्नी थी। चलो आगे बढ़ते हैं। Einstein's new personal chapter coincided with his rise to world fame. अब आइंस्टीन ने नई नई शादी कर ली थी, अब इनका जो नया शादी था वो भी काफी ज्यादा सक्सेसफुल हुआ, बिल्कुल वैसे ही सक्सेसफुल हुआ। कोइंसाइडेड का मतलब क्या होता है? कोइंसाइडेड का मतलब होता है बिल्कुल सेम, ठीक है, तो अल्बर्ट आइंस्टीन का जो पर्सनल लाइफ था वो भी काफी सक्सेसफुल रहा और धीरे-धीरे उन्हें दुनिया में क्या मिलने लगा, फेम मिलने लगा, दुनिया इन्हें जानने लगी। In 1915, he had published his general theory of relativity, which provided a new interpretation of gravity. और फिर, अ, साल 1915 की बात है, साल 1915 में हुआ क्या, he had published his general theory of relativity. Albert Einstein ने पहले तो अपना थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पब्लिश किया था 1905 में, ठीक है। अब उसके बाद 1950 तक इन्होंने general theory of relativity publish कर दी, जिसमें उन्होंने ग्रेविटी के बारे में बताया। अब जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी इनका प्रूफ भी हो गया। An eclipse of the sun in 1990 brought proof that it was accurate. अब अल्बर्ट आइंस्टीन ने जो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाली थी ग्रेविटी के बारे में, इन्होंने कहा था कि भाई कोई भी चीज है वो ग्रेविटी से इन्फ्लुएंस होती है, ठीक है, मतलब हर एक चीज जो धरती पर है उसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है। तो ये था इनका जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। अब इस बात का प्रूफ कैसे चला, इस बात का प्रूफ ऐसे चला कि 1919 में एक सूर्य ग्रहण लगा था और इसी सूर्य ग्रहण में, अ, साइंटिस्ट लोगों ने कुछ अपना इन्वे-, कुछ अपना डिस्कवरी किया, कुछ अपना खोजबीन किया और जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी बिल्कुल सही साबित हुई, ठीक है। Einstein had correctly calculated in advance the extent to which the light from fixed stars would be deflected through the sun's gravitational field. भाई जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के तहत अल्बर्ट आइंस्टीन ने इस बात का अंदाजा लगा लिया था कि जो आसमान में जितने भी स्टार्स हैं, चाहे वो मून हो गया या और कोई भी स्टार है, किसी भी स्टार, जैसे for example this is sun, ठीक है, दिस इज सन, आपको पता है कि स्टार्स के पास अपनी अलग लाइट होती है, ठीक है। तो ये अल्बर्ट आइंस्टीन ने इस बात का पता लगा लिया था कि भाई ये जो स्टार्स की खुद की लाइट है वो इस सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से इन्फ्लुएंस होकर कितनी दूर डिफ्लेक्ट होती है, मतलब इनके ऊपर क्या लगेगा, ये सन क्या करेगा, सन काफी बड़ा है, स्टार्स छोटे होते हैं, तो भाई सन अपना ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगा जिसकी वजह से जो स्टार्स की लाइट है ना वो डिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने यही पता किया था, ये इनका जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी था, आप इसे बाद में डिटेल में पढ़ोगे। The newspaper proclaimed his work as a scientific revolution. General theory of relativity एक साइंटिफिक रिवोल्यूशन के तौर पर मानी जाने लगी। लोग इसे साइंस की दुनिया में एक नया और एक विचित्र खोज बताने लगे थे, ठीक है। अब देखो आगे पढ़ते हैं कि Einstein received the Nobel prize for physics in 1921। Albert Einstein को 1921 को अपने कार्य के लिए नोबेल प्राइज मिला। फिजिक्स में उन्होंने जितने भी इन्वेंशंस करे थे, theory of relativity, general theory of relativity, इस कार्य के लिए इन्हें 1921 में नोबेल प्राइज दिया गया। He was showered with honours and invitation from all over the world and lauded by the press. धीरे धीरे इन्हें दुनिया जानने लगी, धीरे धीरे दुनिया के अलग अलग जगहों पर इन्हें सम्मान मिलने लगा, इन्हें फंक्शंस में बुलाया जाने लगा, इनविटेशंस मिलने लगे और हमेशा मीडिया इनको घेरी रहती थी, ये मीडिया से लदे रहते थे। ठीक है भाई, एक सेलिब्रिटी बन चुके थे अब तक अल्बर्ट आइंस्टीन। चलो आगे बात करते हैं। When the Nazis came to the power in Germany in 1933, Nazis क्या है? Nazis is the army, it is the army formed by Hitler. ठीक है, it is a army formed by formed by Hitler. भाई हमारे हिटलर ने एक आर्मी बनाई थी जर्मनी में, जिसको हम नाजी पार्टी कहते हैं, नाजिस कहते हैं। ठीक है, हिटलर का मानना था कि कोई भी क्रिश्चियन जर्मनी में नहीं रह सकता है। चलो, तो when the Nazis came to the power in Germany in 1933, Einstein immigrated to the United States. अब भाई अल्बर्ट आइंस्टीन जर्मनी में रहते थे, वो सारा काम अपना जर्मनी में ही करते थे, लेकिन 1933 में जब नाजी पार्टी जर्मनी में रूल करने लगी तो अल्बर्ट आइंस्टीन वहां पे अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे थे और वो अमेरिका शिफ्ट हो गए। Five years later the discovery of nuclear fission in Berlin had American physicist in an uproar. Many of them had fled from fascism just as Einstein had, and now they were afraid the Nazis could build and use an atomic bomb. अब देखो यहां पर कहा गया है कि उसके पांच साल बाद 1933 के पांच साल बाद न्यूक्लियर फिजन की डिस्कवरी हुई, मतलब न्यूक्लियर बॉम्ब की न्यूक्लियर बॉम्ब की डिस्कवरी हुई, न्यूक्लियर पावर से क्या-क्या किया जा सकता है इस बात की डिस्कवरी हुई। ये कहां पर हुई थी? बर्लिन में हुई थी। ठीक है, American physicist in an uproar. अब ये जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे ये एक तरीके के अमेरिकन फिजिसिस्ट बन गए थे, ये अमेरिका के लिए काम करते थे। और जब इन्होंने न्यूक्लियर फिजन का अपना इन्वेंशन किया ना, तो इन्होंने क्या कहा, इनको एक डर था। किस चीज का डर था कि भाई नाजी पार्टी को अगर न्यूक्लियर फिजन के बारे में पता चलता है तो वो न्यूक्लियर बॉम्ब यानी एटॉमिक बॉम्ब भी बना सकते हैं और उसे कहीं पर गिरा भी सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। At the at the urging of a colleague, Einstein wrote a letter to the American President Franklin D. Roosevelt on 2nd August 1939 in which he warned a single bomb of this type exploded in a port might very well destroy the whole port together with some of the surrounding territory. अब अल्बर्ट आइंस्टीन ने अपना एटॉमिक बॉम्ब बना तो दिया था, उन्होंने बना तो दिया था, न्यूक्लियर फिजन का जो आइडिया था वो दुनिया को दे तो दिए थे, लेकिन इनको अब डर लग रहा था कि भाई कोई देश ऐसा ना हो जो एटॉमिक बॉम्ब बनाकर कहीं पर गिरा दे। इसलिए अल्बर्ट आइंस्टीन के साथ का एक साइंटिस्ट था जिन्होंने इनको सजेस्ट किया कि भाई आप क्या करें, आप American president Franklin D Roosevelt को पत्र लिखें और एटॉमिक बॉम्ब के बारे में बताएं कि एटॉमिक बॉम्ब क्या-क्या कर सकता है। आइंस्टीन ने बिल्कुल वैसा ही किया। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट वो तब अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, सेकेंड अगस्त 1939 की बात है, जब हमारा First world, sorry second world war जब हमारा स्टार्ट होने वाला था जिस साल में, उसी साल अल्बर्ट आइंस्टीन ने क्या किया, American president Franklin D Roosevelt को लेटर लिखा और उन्होंने कहा कि भाई a single bomb of this type, मतलब जो एटॉमिक बॉम्ब है, इस तरीके का बॉम्ब क्या कर सकता है, एक्सप्लोडेड इन अ पॉट। अगर इस तरीके के बम को किसी हवाई अड्डे पर या किसी पानी के जहाज के अड्डे पर गिरा दिया जाए तो वो पूरा जो पोर्ट है, वो जो पूरा हवाई अड्डा है, चाहे एयरपोर्ट है, वो पूरा खत्म हो जाएगा। साथ-साथ में उसके अगल-बगल की भी जो जगह है, जो टेरिटरी है, वो खत्म हो सकती है। इतना खतरनाक है ये atomic bomb. His words did not fail to have an effect. The Americans developed the atomic bomb in a secret project of their own and dropped it on the Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki in August 1945। अब भाई अल्बर्ट आइंस्टीन ने तो ऑलरेडी वार्न कर दिया था। उन्होंने वार्न भी किसको किया था? अमेरिका की प्रेसिडेंट ने। खुद अमेरिका के लोगों ने ही सीक्रेटली, ये देखो लिखा गया ना, अमेरिका के लोगों ने ही डेवलप कर दिया एटॉमिक बॉम्ब सीक्रेट प्रोजेक्ट में, और इसको जापान के एक शहर हिरोशिमा और नागासाकी में 1945 में गिरा दिया। और हिरोशिमा नागासाकी में क्या होता है ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। अब भी एटॉमिक बॉम्ब के इफेक्ट से लोग वहां पर पैरालाइज्ड पैदा होते हैं, ठीक है। Einstein was deeply shaken by the extent of the destruction. अब अल्बर्ट आइंस्टीन ने न्यूक्लियर फिजन का आविष्कार कर तो दिया था, लेकिन इस एटॉमिक बॉम्ब से हिरोशिमा और नागासाकी में जो इफेक्ट पड़ा था, जितने लोग मारे गए थे, इससे अल्बर्ट आइंस्टीन को बहुत दुख हुआ, बिल्कुल हिल से गए थे। This time he wrote a public missive to the United Nation. In it he proposed the formation of a world government. Unlike the letter to Roosevelt, this one made no impact. But over the next decade, Einstein got ever more involved in politics, agitating for an end to the arms buildup and using his popularity to campaign for peace and democracy. मतलब धीरे-धीरे इन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली। देखो यहाँ पर बताया गया है कि जब हिरोशिमा नागासाकी में बॉम्ब गिरा तो इनको काफी दुख हुआ और इसलिए इन्होंने क्या किया, यूनाइटेड नेशन को एक पब्लिक मिसिव, मतलब एक नोटिस जारी किया और उसमें यूनाइटेड नेशन से इन्होंने क्या किया, एक डिमांड रखी कि भाई एक वर्ल्ड गवर्नमेंट बनाई जाए जो क्या करे, जो अलग-अलग देश एक दूसरे से लड़ाई ना कर पाए, उनके बीच में समझौता हो सके, इस बात का ध्यान रखे, ठीक है। लेकिन इस पत्र का यूनाइटेड नेशन पर कोई फर्क नहीं पड़ता है और अगले 10 साल में, मतलब 1945 की ये बात है, ठीक है, <coughs> अगले 10 सालों तक, 1945 से प्लस 10 इयर्स और मान लो, ठीक है, अगले 10 सालों तक अल्बर्ट आइंस्टीन पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होते गए और ज्यादा वो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होते गए, अपनी पॉपुलैरिटी का वो यूज करके दुनिया में शांति और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की मांग करने लगे। मतलब आप समझ सकते हो कि वो एक साइंटिस्ट थे, काफी पॉपुलर थे, और इस साइंटिस्ट ने जिसने एटॉमिक बॉम्ब तक डिस्कवर करा था, इसने दुनिया में शांति बिठाने के लिए क्या किया, पॉलिटिक्स ज्वाइन कर लिया। Now last paragraph, when Einstein died in 1955 at the age of 76, he was celebrated as the visionary and world citizen as much as the scientific genius. मतलब अब भाई अल्बर्ट आइंस्टीन 1955 में अपने बीच नहीं रहे। जब ये मर रहे थे तो इनका जो उम्र था, इनका जो एज था वो 76 का था। He was celebrated as visionary, मतलब <coughs> अल्बर्ट आइंस्टीन को एक विजनरी पर्सन यानी एक आप ऐसे कह सकते हो फ्यूचर को देखने वाला इंसान माना जाता था, उन्हें वर्ल्ड सिटीजन माना जाता था। वर्ल्ड सिटीजन मतलब हर देश उन्हें अपना नागरिक मानती थी। इसके अलावा अलावा साइंस में तो वो जीनियस थे ही। So this is all about this particular chapter. Hope you have loved explanation of this chapter. आपको पसंद आया होगा, कुछ ना कुछ आपने जरूर सीखा होगा। तो भाई इस पर्टिकुलर चैप्टर का जो आपको, अ, सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा लगा आप उसको मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। अगर कोई आपका डाउट है तो आप उसे भी पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, सत श्री अकाल, बाय बाय।